Nature and nurture debate कहा जाता है इसको। नेचर मतलब प्रकृति, प्रकृति वो जिसको चेंज नहीं किया जाता। कहते हैं ना भाई इस व्यक्ति का तो नेचर ही ऐसा है, आप इसको चेंज नहीं कर सकते, ये नहीं होगा चेंज, अब तक नहीं हुआ तो अब कैसे हो जाएगा। तो मतलब उसकी हेरिडिटी से आप जोड़ सकते हैं इस एक चीज को यहाँ पे समझने के लिए, यानी उसकी आनुवांशिकता, नेचर मतलब हेरिडिटी जो कि फिक्स्ड है, स्टैटिक है, ठीक। दूसरा है Nurture, यानी जो पोषण है। पोषण मतलब आप एक पौधे को Nurture करते हैं, पोषित करते हैं, ऐसे आप एक बच्चे को पोषित करते हैं बेहतर एनवायरनमेंट दे करके, ठीक। तो ये क्या है, ये एनवायरनमेंट है जो परिवर्तनशील है, यानी कि डायनामिक है, ठीक है। तो ये बेसिक बेसिक बात है और बहुत ही नॉर्मल सी भाषा का मैं इस्तेमाल कर रही हूँ, हिंदी इंग्लिश वालों को समस्या नहीं होगी, यदि दूसरी बार वीडियो देख लोगे तो समझ आ जाएगा, ठीक है। तो ये एक बात हुई। एनवायरनमेंट क्या है, डायनामिक है, परिवर्तनशील है। आज आप दिल्ली हैं, कल आप कलकत्ता जा सकते हैं, परसों जहां चाहे जा सकते हैं, ठीक। तो यहाँ तक की बात आपकी क्लियर हुई होगी, ठीक। तो हेरिडिटी क्या है, फिक्स्ड है। एनवायरनमेंट क्या है, डायनामिक है। अब कई लोग कहते हैं कि भाई एनवायरनमेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कई लोग कहते हैं हेरिडिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप बताइए जरा कमेंट करके कि हेरिडिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि एनवायरनमेंट ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी आनुवांशिकता ज्यादा इंपॉर्टेंट है या फिर पर्यावरण। ज्योति ठाकुर बहुत बहुत धन्यवाद, मैं कोशिश करती हूँ कुछ पॉजिटिविटी के साथ आपसे जुड़ सकूं। हाँ बिल्कुल, मैं करियर पर हूँ शिवम। और बताइए आगे फटाफट से, कमेंट्स को थोड़ा सा साइड में करेंगे, क्वेश्चंस के टाइम पे या लास्ट में मैं आपके कमेंट्स डिस्कस करूंगी। फटाफट से आंसर करो। कई लोग गीता कह रही हैं दोनों, क्यों क्यों और कहाँ, ये भी बताओ साथ में। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, है ना। अब ये ना, ये अपने आप में एक डिबेट है, एक बहस है जो बहुत सारे मनोवैज्ञानिकों और जो चाइल्ड साइकोलॉजिस्ट हैं उनके बीच में हमेशा छिड़ी रही है जन्म जन्मांतर से। कुछ लोग कहेंगे भाई हेरिडिटी इंपॉर्टेंट है, कुछ लोग कहेंगे एनवायरमेंट इंपॉर्टेंट है। जैसे जो अपने वॉटसन हैं, जेबी वॉटसन, जिन्होंने आ, उसकी बात की है, आपके बिहेवियरिस्ट यानी व्यवहारवाद के जनक हैं, उन्होंने कहा आप मुझे एक दर्जन बच्चे दीजिए, मैं उनको कुछ भी बना दूंगा, चोर, डॉक्टर, सिपाही, वकील, जो आप चाहें। मतलब उन्होंने कहा हेरिडिटी से मुझे फर्क नहीं पड़ता, मैं एनवायरमेंट ऐसा दूंगा, यानी कंडीशनिंग उनकी ऐसी करूंगा कि I can make them anything, ठीक है। तो ये जो है, ये ये व्यक्ति कौन हुए जो एनवायरमेंट पे ज्यादा विश्वास रखेंगे। दूसरे व्यक्ति जो जीन्स को इंपॉर्टेंस देंगे, चाहे वो प्याजे हों, चाहे बहुत सारे लोग हैं, है ना। तो ये बहुत अलग-अलग तरह के लोग हैं, लेकिन जो एक कंक्लूजन निकल के आता है वो ये निकल के आता है कि कुछ क्षेत्र में, कुछ एरिया में, कुछ डोमेन्स में हेरिडिटी ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और कुछ डोमेन्स में आपके एनवायरनमेंट ज्यादा रोल प्ले करता है। जैसे एक साइकिल के दो पहिए होते हैं और हम फैमिली में भी इसी चीज को रखते हैं, है ना, दो पार्टनर्स में भी सबका अपना एक रोल है जिंदगी में भी और वैसे भी, मतलब आपकी तो ये लाइफ की फॉर्मेशन ही ऐसा है हमारा, ठीक। तो किसी एक क्षेत्र में एक व्यक्ति का ज्यादा अहम रोल होगा, दूसरे क्षेत्र में किसी और का भी हो सकता है। तो दोनों इंटरेक्ट करते रहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई तुम अलग मैं अलग, ऐसा नहीं है। जो विकास है उसके लिए दोनों का होना इंपॉर्टेंट है, यानी दोनों का इंटरेक्शन, अन्योन्य क्रिया होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐसा कहते हैं वुडवर्थ के दोनों का ही बराबर रोल है, यानी विकास बराबर आनुवांशिकता गुणा एनवायरमेंट यानी पर्यावरण, ठीक है। तो ये एक इक्वेशन है, यहाँ पे कोई जोड़ घटाना गुणा भाग, जोड़ घटा और भाग नहीं है, गुणा है सिर्फ, ठीक। यानी ये प्रपोर्शन में इंटरैक्ट करते रहेंगे एक दूसरे से, एनवायरमेंट मिलेगा, हेरिडिटी में जो पोटेंशियल होगा वो निकल के आएगा। तो ये टाइम के दौरान और एनवायरमेंट से मिलकर के दोनों इंटरैक्ट करते रहते हैं, अन्योन्य क्रिया करते रहते हैं आपस में। और यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि ये पचास परसेंट ये पचास परसेंट ये, बट हाँ दोनों बराबर हम मानते हैं, और किसी क्षेत्र में हेरिडिटी ज्यादा, किसी में एनवायरमेंट ज्यादा, ठीक है।